हलो इस पैरिंट्स कैसे हो सब बढ़िया आज अपने स्टार्ट कर रहे हैं उत्सर जी उत्पाद एवं उनका निश्काशन इस चेप्टर का आपन वन्शोट करने वाले हैं अगले 40-45 मिनट के अंदर इस चेप्टर करने की कोशिश करेंगे और आपके दिमाग में पूरा इन नोट्स के अंदर आपकी अंदर covered हैं तो आप यह नोट्स के लिए यूज कर सकते हूँ चलो जी स्टार्ट करें स्टार्ट करने से पहले कुछ रिक्टेस्ट कर लेता हूं लाइक सब्सक्राइब तो आप कर दोगे उसके अलागा डिस्क्रिप्शन में एप का लिंक है अगले संदे को और उसको अपने फुल बायलोजी का टेस्ट अपना तो आप देखिए आप कहां स्टेंड कर रहे हूं फ्री ओफ कोस्स चल रहे हैं वाँपे टेस्ट होते रहते हैं उसके लाव पीडिएफ नूट जितने भी हो सारे आपको वही मिलेंगे तो डाउनलोड क कर लेना वहां पर आपको पता रहे हैं कब उखलास होनी या कब नहीं होनी यह सरी बात है चलो आगे बढ़ते हैं शुर करते हैं आज का चप्टर नाम है जी उठसर जी उतपाद एवं उनका निश्गाशन ठीक है अपन पीते हैं मेन खाने वाला नहीं होगा या पीने वाल अपनी बढ़ते हैं उनसे क्या होगा उनसे अमोनिया, यूरिया, यूरिक आसिड, सी ओ टू, वाटर, एने प्लस, के प्लस, cल लेगटिव, फोसफेट, सलफेट आधी का क्या हो जाएगा संचे हो जाएगा आधी जिएं क्या हो जाएगी स्टोर हो जाएगी अपन पी रहे उसके अलावा अपनी बोडी के अंदर मेटाबोलिक एक्टिविटी चल रही है इन से क्या होगा जब मेटाबोलिक एक्टिविटी चलेंगी तो अमोनिया, यूरिया, यूरिक ऐसेड, CO2, वाटर, Na+, K+, सल्फेट, फोस्फेट, यह सारी चीजे जो हमारे अंदर क्या है जो है स जो हमाज में आ गए यह सारी चीजे उत्पाद है विए कैसे जी अपने अंताइरन कर लिया या अपनी अमेटाबोलिक अक्टिविटी यह उन से यह क्या है यह आपकी उत्षर जीजे उत्पाद बने है इन यह इस टोर हो चुके है अब इनका आपको निसकाशन करना है आज जीव जो अमोनिया का उत्षर जिन कहते हैं उन्हों क्या कहेंगे अपन अमोनिया उत्षर जी कहेंगे यह उत्षर जिन किसका करेंगे अमोनिया का उत्षर जिन करेंगे यह नाम में पता लग रहा है और एक चीज में आपको उता देता हूं कि जो जितना ज्यादा टॉक्स उत्सरजी पदार्थ होगा, उसको बाहर निकालने के लिए उतनी ही ज्यादा पानी के आफशिक्ता होगी, वापस उन्हें एक बार मैं क्या कहना चाहरा हूँ, मैं कहना चाहरा हूँ, कि जो उत्सरजी पदार्थ, जितना ज्यादा टॉक्सिक होगा, उसको उतना ही ज्यादा पानी के आफशिक्ता होगी बाहर निकालने के लिए, ठीक है, अमोनिया यहाँ पर उस्वर जिदा बादा क्या है अपना, अमोनिया है, ठीक है, तो यहाँ पर अधिक जल्की आफशिक्ता होती है, अधिक जल्की आफशिक्ता होती है, अमोनिया क्या है, तो इसको बाहर निका और बोनी फीसस ये भी पानी के अंदरी रहती है तो यह जो पानी में रहने वाले जीव आपके Ammonia उत्सरजी होते हैं यहां पर ठीक है पानी को कमी नहीं है ठीक है यूरिया का होगा, अब बात करें, पानी की कितनी आपशिक्ता होगी, तो मैंने का, अमोनिया तो बहुत क्या है, टॉक्सिक है, तो इसको निकालने की पानी की आपशिक्ता भी क्या होगी, बहुत ज्यादा, ठीक है, तो यूरिया जो है, वो टॉक्सिक तो है, लेकिन अमोनि मुकाबले में कम होती है, ठीक है , एक्जामपल की बात करें तो इस्तंधारिया आप पर एक्जामबल हो जाएंगे ठीक है, आपके इस्तंधारिया में हम भी आगे ठीक है, इस्तोरो 14 हो गए तो इसको निकालने के लिए कम पानी की आफशिक्ता होगी, तो सबसे कम जल की आफशिक्ता, यूरियो जो टेलिक है, यूरिको टेलिक उनके अंदर होगी, यूरिका आमले का उच्छरजन करने वाले में, एक्जामबल की बात रहे, तो रप्टाइल्स होगे, आपके वर्ड्स होगे, इंसक्ट होगे, स्नेल्स होगे, तो आपने नोटिस भी किया होगा, कि आप जो कि जो पक्सिव अगेरा है न, इनका आपने उच्छरजन देखा है क्या, कम से कम पानी की आफशिक्ता होती है, पाना में मनुशन के, अपना जो मुतरण हो है, मुतर जो जो अपने के करते है, तो मुतर निकलता है, उसमें तो पानी होता है, तो अपने को इन्स के मुकाबले में, अपन जो पानी का ज़्यादा लोश साहँ, ये बात मैं आ самой बता, क्या है कि यूर्य उटसरजी नितर आते हैं और यह जल जल के दर रहने वाले हैं यह तो अमोरिय उटसरजी है इनको और भी तरह पानी क्या है भाहर निकालेंगे ठीक है चलो अब आपने आ जाएंगे उच्छरजन तंतर पे आजाएंगे हूँन अक्सक्रीट्री शिस्टम से देखो जिए फोटो जी है इनस्यार्टी की फोटो है द्यान से देखिएगा सबको पता है कि अपने अंदर कितने चार किड़नी होती है थे तो किड़नी को किड़नी को कहते ह वर्क क्या कहते हैं वर्क कितने होते हैं जी दो होते हैं ठीक बात है देखते जाओ जहांसे और यह दो किड़नी है दोनों किड़नियों से क्या निकल रहा है एक पाइप निकल रहा है एक पाइप इस किड़नी से निकला एक पाइप इस किड़नी से निकला जहांसे मैं सुनना मैं जो बोलड्रा हूं वह बात जर्टार सुन दाओं मैं कह रहा हूं.. simple सी बात बोल रहा हूं.. कि अपन माना उस्वर्जन दंधर पढ़ रहे हैं.. माना उस्वर्जन दंधर के अंदर पने कहो मेन पढ़ना है.. kidney.. work.. जो व्रिक है आपकी.. वो कितनी होते हैं वह दो होते हैं अब मने कहा वह दिग गई आपको भया दिग गई मने कहा कि इन में से देखो का निकल रहा है आपने कहा यहां से दो पाइप निकल रहे है एक वरक से एक पाइप निकलेगा दूसरे वरक से दूसरा पाइप निकलेगा दो पाइप निकल रह क्या नाम है इनका मुत्रवाहिनी इंग्लिज में बात करूँ तो यूरेटर क्या नाम है इनका यूरेटर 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 और फिर आपका मुतरमा रहे हैं.. यह जो आ रही है रेड़ वाली यह काहे अध Urban theme.. यह जो आ रही है इसका नाम क्या है पश्य महा सिरा.. अब इतना याद रखो.. यह जो structure अपने इसको आगे detail में करेंगे.. यहा तक आपने को वे ने देख लिया.. अब जो हम आपको कहे रहा हूं, कि आपकी जो माना उस्वर्जन तंतर हो किस-किस से मिलकर बना हुआ होता है, एक मिनिट दीजी, इसको silent कर ले, ताकि आपनको zero disturbance हो, चीच है, अब देखो वही, मान उस्वर्जन तंतर घौह हो किस-किस से मिलकर बना हुआ है, व्रख, कीड़नी से, ठीक है, मुतरवाहीनी, उसके लाव मुतराशतין और मुतरमार्वल्स, खतम हो गया, इन चीजों से मिले कना आपके माणर उसरेजन तंत्रः जो बना हुआ होता है। आप तो इक रिषे कर लेते हैं, जो वरक जो आपकी किड़नी, इसकी क्यों परकारती की स्प्रकार होती है, sı sud us लीज की सैनल समय लाख का होतीrrrr possessions Location कहा होती है, अब अब आपको पूचै भया location बताऊ, भया उद्रगुहा के अंदर होती है। व उद्रगुहा, abdomenal cavity के अंदर होती है। उद्रगुहा के अंदर भी लेवल बताऊ। कौन के लेवल पर है exact pinpoint location बताऊ। तो आपको अग Battle location ये level, थो क्या बताऊगे। तो T12 और L3 के बीच में पाय जाती है, तो अंतीम वक्षिया कोई सी हो जाए कि आपकी T12 होगी है, जो लास्ट थोड़े सिक वर्टिब्रा है, जो लास्ट आपकी अंतीम वक्षिया जो वर्टिब्री होती है, वो आपकी T12 होती है, और जो तीसरी कटी कसे रुका है, वो आप उसने का लोकेशन तो बता दिया, आपने ठीक ठीक है, लेकिन हमें पिंपोइंट लोकेशन दो, तो हमने कहा, कि आपकी अंतीम वक्षिये और तीसरी कटी कसे रूखा के बीच में पाई जाती है, T12 और L3 के बीच में पाई जाती है, फिर उसने पूछा, कि लंबाई कितनी हो होता है, तो हमने कहा, एक अडल्ट की बात करें, एक हेल्दी अडल्ट की बात करें, एक हेल्दी अडल्ट की बात करें, तो 120 से 170 ग्राम क्या है, इसका बहार होता है किड्नी का, 120 से 170 ग्राम इसका बहार होता है किड्नी का, अगर हम एक अडल्ट की बात करें, तो ठीक है, आ को ध्यान से देखो और मैं जब कोई चीजी दिखा जाओं वो देखते जाना यह किड़नी जो हो चार तरफ से बंद है कहीं से आपको द्वार दिख रहा है कि इदर कोई गुषने की जगह है यहां पर मुझे नहीं दिखाई दे रही है तेकिन एक जगह है जहां पर क्या है द कुरी किड़नी चारों तरफ से कफ़र है लेगिन यहां पर आने जाने की जगह यहां पर आसा दो द्वार का नाम क्या होता है हाइलम या यांद रख रहना क्या कहthis धाए है कहां झा़ग है हाइलम क खीड़नी के अंदर जितनी भी चीजह को आना है जाना है वो किसको थि optimize 00 वो क्या आपका हाईलम, छीक है, हाईलम आपको दिख गया, जैसे ही महाई हाईलम के अंदर गया, इस हाईलम के अंदर जैसे इस गेट के अंदर महाई गुसा, तो मुझे क्या दिखाई देता है, मुझे कीप की आकार की सरंचना दिखाई देती है, फनल शेप का मुझे एक स् और आंट क्या कहते हैं, renal pelvis, हिंदी में बात क्यों तो वर्क, renal word किसके लिज होता है, kidney के लिए, तो हिंदी में kidney को कहते है each word ठीक है तो थीद तो यह क्या है आपकी work pelvis , जैसे ही आपर सबसे पहले मुझे क्या दिखाए देगा, द्वार ग्इट के अंदर गुषा, मुझे क्या दिखाई दिया, मुझे एक कीप के आकार की funnel shape की मुझे क्या दिखाई, एक सरंचना दिखाई दी, जिसको मैं कहूंगा work pelvis, खिक बात है, जैसे ही मैं इस work pelvis के अंदर गया, तो मुझे क्या दिखाई दिए, मुझे यहाँ पर kelysis दिखाई दिए, यह जो आ हैं मध्धांच piramid, यह जो है न, मुझे मध्धांच piramid दिखाई दिए, फिर मैंने और धान से देखा, तो मुझे क्या दिखाई दिए, कि इन दो मध्धांच piramid के बीच में एक सरंचना है, एक सरंचना, दो मध्धांच piramid के बीच में एक सरंचना है, उसका नाम क्या है, बरतीनी के स्टम्ब, क्या है, बरतीनी के स्टम्ब, कोलमो बरतीनी या फिर बरतीनी के स्टम्ब, यह चीजे मुझे दिखाई दी, फिर मैं और आगे गया मैं, और आगे मैं जाता गया, तो मुझे क्या दिखाई दिया, यहां तक तो आपका मध्यान स्पिरामेट थे, और यह फिर मुझे क्या दिखाई दिया मुझे की दिवार दिखाई दी ठीक है और उस दिवार को उस आवन को क्या कहते है उस कैपसुल का कहते है वरिक आवन कहा जाता है क्या कहते है वरिक आवन है तो यह सारी चीज़े मुझे दिखाई देते हैं एक बार हम वापस आपको अंदर गुष के दिखाता हूँ, ठीक है, किड़नी के सबसे गेट का नाम क्या है, गेट का नाम तो आपने बताया हाईलम है, गेट के अंदर गुषा मुझे कीप का कारी की सरंचरा दिखाए दी, उसमें से कीप का का सरंचरा मुझे दिखाए दी, और सरंचरा का नाम क्या है, वर्क इसमें कोटेक्स कहते हैं, फिर मैंने बाहर देखा किड्नी के बाहर एक आवरण है, उसका नाम क्या है, वरकावरण, ठीक बात है, चलो, आगे बढ़ते हैं, और मैंने यह बात आप बताई दी कि जितने भी सीजें, यहां अंदर आएंगी, बाहर जाएंगी, वो कहां से निक एक किड्नी के अंदर, एक किड्नी के अंदर, एक मिलियन वरकाणू होते हैं, तो एक वरकाणू की बात कर रहे हैं, नेफरोन की बात कर रहे हैं, मैं यह कह रहा हूं, कि एक किड्नी के अंदर, एक मिलियन आपके वरकाणू होते हैं, और एक मिलियन यूटूब का जमान, आ उसकी functional unit है, कारयात में काहीं यही है। ジャग काम काम करते हैे कंगते हैं, यही वरकानों घरते है। किड्नी के अंदर क्या है? यही वरकानों बिद जिसा हैं। व्रक की चार यात्म की काई है, ठीक है, उन वरकाण हो आपका, अब ये आपका डाइगराम धान से देखना, मैं जितना दिखाऊं, उतना दिखते देखते जाना, ठीक है? यहां पर जो रैड कलर में मुझे दिखाए दे रही है, वो कहां आपकी रक्तवाहिकाई है, ठीक है, जो रैड कलर में बनाई हुई है, वो रक्तवाहिकाई है, नाम बता रहा हूं, जहां से सुनते जाना, यहां से यह रक्तवाहिका है, यह रक्तवाहिका जो है, वो कहीं से आ रही है, उपर शार यह डिदेश, ठीक है, यह रही है, ठीक है, आ रही है, अपने को इतना समझेगा ना, यह आ रही है, ठीक है, इसका आने वाली रक्तवाईगा का नाम क्या होगा, अभिवाही धमनिका, कौन से धमनिका, अभिवाही धमनिका, आ रही है, अभिवाही धमन तो आ रही है उसका नाम क्या है अभिवाहिदमनी का ठीक है और यह आगे आके यहां पर गुच्छा सा बना रही है अपस में उलजी के गुच्छा सा बना रही है इस गुच्छे का नाम क्या है अभिवाहिदमनी का ठीक है और जो यहां से निकल रही है उसका नाम है अभिवाहिदमनी का ठीक है और जो यहां से निकल के जा रही है उसका नाम है अभिवाहिदमनी का ठीक है और जो यहां से निकल के जा रही है उसका नाम है अभिवाहिदमनी का ठीक है और जो यहां से नि बॉच एक नाम आपको बताइए, इसकानाम है Glomerulus कोशिका गुछ, चीक है, अब यहां से देखो, यहां से मैं आपको दिखाना है, अतने बाते देखना है, अब वाही अपू समझ में आ गया है, चलो, ठीक है, अब यहां पर आपको नीचे एक सरंचना दिखाई दे रही है क्या नाम होता है इसका बोमन संपूट कब जैसे सुरंचना इसका नाम है बोमन संपूट किसका भाग है यह वरकाणू का भाग है किसका भाग है वरकाणू का भाग है वरकाणू का भाग है वरकाणू ही दिखा रहा हूँ आपको क्या होते है वरकाणू नाफरोन होती क्या ब इसका नाम क्या होता है समीपस्त स्वालित नलीका, क्या नाम होता है, समीपस्त स्वालित नलीका, शोट में इसको PCT कहेंगे, वह PCT क्यों कहते हैं? क्योंकि इंग्लिस में इसका नाम होता प्रोक्सिंबल कॉन्विलेटेड ट्यूब्यूर। इसलिए इसको PCT कहा जाता है। तो समीपस्वालित नलीका आजएबन इसको PCT ही कहेंगे। ठीक बात है। पहर क्या रहें कुछ भी नहीं सिंपल है। शुरुवात कहा से होई सरंचना की सुरुवात कहा से होई। ऐसा एक कप जैसी structure थी जिसको अपने वोमन संपूट कहा दिया। और फिर वो वोमन संपूट कहां से जुड़ा होँ था। वह आपका समीपस्वालित नलीका PCT से जुड़ा होँ था। हमने PCT से जब हम आगे गए तो हम्में क्या दिखाई दिया। ऐसी er and shelında गई इए ऐसे सरंचना ही क्ले हाल Presonge लिदे किन आती है लाई से जुड़ा बनाती हैं से सरंचना थिक हैं। u-shape वाली u-shape वाली जो hair-beena util वैसी सरंचना नहीं होगी किया ये वैसी सरंचना है य क्यों इसको चैक है इसको 하면ले loop क्या कहते हैं इसको हैंले loop से जब हूँ आ溪 बढ़ेंगे तो क्या हमें क्या दिखा दिया वापस एक अगर आपको सारी नेफ्रों जव जुड़े हुए होते हैं एक पर मुब्ध से रेपीट करूंगा ँर्म आपको क्लियर होनी चाहिए देखो देखो जान से, यहां से अपना नेफ्रोन स्टार्ट होता है, सबसे पहले क्या दिखाई दी, ऐसी कप शेप की सरंचना हमें दिखाई दी, जो कहते है बोमन संपूर, बोमन संपूर किस से जुड़ा हुआ था, PCT से जुड़ा हुआ था, PCT को हमने देखा, फिर PCT से आगे ब एक संग्राय ने लिखा के अंदर काफी सारे नेफ्रोन जुड़े हुए होते हैं, आप मैंने में बिखा कोता है कि यह क्या है, आपकी हेर पिंज जैसे रेंचना जिका नाम क्या है, हैनले लूप, अब यह वाली जो इसकी भुजा है, हैनले लूप के अदर दो भुजा है, शो कैंगे, आपनाट दो बिखा, अपने बिखांगे, हैनले लूप, और जो नीचे से रूप जा है, आरो भाव कर दो नास से जो आत कंता है दो जो आ रही है, है इसको भुजा है, उसको यह साराए दोस तरफ गूमती है, पिर यहां पर अपनी जो जो आपनी यहां से निकल जागे यहां चली जाती यह है यहां तक समझने सिंपल सरंचना थिंपल सरंचना मैं यह वापस रिपीट कड दू गा कोई दिखत व्ल्ली बात Buy मैं आपस बोल देता हूं, बोल देता हूं, कैप जैसे सरंचना, खीक अभी हा, PCT ठीक है, फिर Henle Loop, Hairpin जैसे सरंचना आती है, ठीक है, जिसमें नीचे वारी बुजा भगी, उसको अपन कहेंगी, अवरो ही बुजा, जो उपर जा रही होगी, उसको आरो ही बुजा, उसके बा एक होता वलकुटि वर्कानु, एक होता सानीदे मध्धानश वर्कानु, वलकुटि वर्कानु को ऑउं इंडिष में कहते हैं, deepenं clairement उनको कहते हैं, जकस्टा उन्रफिक जैसे करें, जगस्टा मेदलरी नेफ्रोन, फरक्षिर आज़ दो परकारों फरक्षिया है, जो वल जिनका हैंले लूप छोटा होगा ना, जिनका हैंले लूप छोटा होगा तो वो बेचारे नीचे की तरफ निजापाएंगे, ठीक है, जिनका हैंले लूप छोटा होगा वो तो बेचारे यहां ही रह जाएंगे, वल्ला वो क्या है, वलकुट वलकुट वाले भाग के रहेंद यह वाला फरक है, अब बात करेंगे मुत्र निर्मान की, मुत्र निर्मान होता कैसे, यूरीन फोर्मेशन किस प्रिकार से होता उस पर हम बात कर लेते हैं, यूरीन फोर्मेशन को समझने के लिए स्बसे पहली जो स्टेप आती है, वो क्या आपकी परा निशंदन करना पड़ेगा अपनको अल्ट्रा फिल्ट्रेशन करना पड़ेगा, यहां से मैं इसको फिर्स्ट स्टेप ना कोल कर, मैं स्कुस्तार माग करतो हूँ तो ज़्यदा बढ़ता है ठीक मैं कह रहा हूँ पहले जो स्टेप पर हुआ कि परा निशंदर इंग्लिस पर ज़्यदा समझ में आएगा आपको अल्ट्रा अल्ट्रा फील्ट्रेशन न को होतना हйाँ में और यह जो नीचा है आपको दिखाई दे रही है, वो क्या है अभी आपको दिखाता हूं . सारा सीना आपके दिमाग में create करता हूं. यह तिन चीजी में आपको सामने रखोसे यह आई कहा से वह दिखाता हूं, अजो यह देखू, दिख रहा है यह सरंचना दिख रहा है आपको दिख रहा है यहां पर यह जो रेड कलर वाली क्या है यह जो गुच्छा सा बनावा इसमें क्या है रक्तवाही का है ठीक है और यहां पर यह जो ब्ल्यू कलर में आपको दिखाई दे रही है इसके ऊपर यहां पर यह जो क्या है वोमें सम्पूट की क्या है उपकला ओभ्याय इस एक जिली है तो तिनों सरचने आपको दिखाए देगी ठीक है, ओगाज़ेक्श्द आपकी रक्त जायेगा जायेगा मलेगा तुछ Ёआ किओ गते है और filter होके इधर आएगा, कि कैसे आएगा उसके बारे मात करते हैं, रक्त में क्या क्या चीज़े होती हैं, भीया RBC, WBC और platylates उसके लावा plasma होता है, तो मनी कहा कि कभी भी ultra filtration के अंदर RBC, WBC platylates नहीं आती है, इस रक्त वाहिका से बाहर जो है आपकी RBC, WBC platylates बाहर नहीं आ बाहर आएगा, मनी कहा plasma यहां से बाहर आएगा, जो filtration है, उसके अंदर क्या बाहर आएगा, plasma बाहर आएगा, और एक बात और धान में रखने ठेके लिलना, कि plasma के अंदर भी protein जो है बाहर नहीं आते, protein यहां से कभी भी filter होकर नीचे नहीं आते, ठीक है, protein filter नहीं होते, यह दिवार धान में रखने, तो यहां से रख जा रहा है, ठीक है, और यहां से क्या होगा, filter होना, start होगा, ठीक है, तो पहरी दिवार filter होगने के लिए कौन सी दिवार पास करी इसने, endothelium, यह रखतवाईगा की दिवार इसने पास करी, फिर आगई कौन सी आपकी आधारी ज पॉडो साइड कहते हैं, और यह दो पॉडो साइड को सिखा है, इनके बीज़, चिदर होता है, ठीक है तो जो यहां से filtration हुआ है, जो इस चिदर में से यहां इस साइड में आ जाएगा, ठीक है, तो यह scene कहाँ चलता है, यह scene यहां चलता है, यहां रखतवाईगा से filter होके यहां आ जाएगा इस pipe के अंदर आ जाएगा माल मसाला ठीक है तो देखो यहां से कुछ data दिखाता हूं आपको एक renal blood flow क्या है मैंने आपको पिसले chapter के अंदर क्या बजाया था blood वाले chapter के अंदर है कि आपका जो heart है वो कितना blood pump करता है यह 5 liter blood pump करता है ठीक है उसमें से kidney के हिस्थे में कितना आया है किड़नी के हिस्थे में आता है 1100-1200 ml वो आता है बहुत है 5 liter blood pump किया है तो उसका एक वन फिफ्थ भाग जो है आपका वो kidney के हिस्थे में आता है 1100-1200 ml वो kidney के पहुंचता है वो blood ठीक है कितना आया है, 1100-1200 ml आया है, क्या 1100-1200 ml पूरा का फिल्टर कर देंगे, नहीं जी, जिसमें से RBC, WBC, प्लेटलेट्स यह नहीं आयेगी, प्रोटीन भी नहीं आयेगा, सिर्फ प्लाज्मा प्लाज्मा आयेगा, ठीक है, तो यहाँ पर ग्लोमिरूलर, फिल्ट्रेशन रेट कितनी होती है, जिसको फिल्ट्रेशन रेट जो हो कितनी होती है, 125 ml एक मिर्ट के अंदर, ब्लेट कितना है, 1100-1200 ml आता है, और फिल्टर कितना होता है, एक मिर्ट के अंदर, सिर्फ 125 ml जो ब्लेट है, वो आपका यहाँ पर फिल्टर होता है, एक मिर्ट के अंदर, ठीक है, और पूरे दिन के अंदर कितना blood filter होता है 180 liter per day क्या है आप ब्लेड जो filter होता है अब आपके दिमाग में चीज आ रही होगी कि भाया आप कह रहे हूँ कि 125 ml पर मिनिट आपका filter होता है और 180 liter एक दिन के अंदर filter होता है अगर ऐसा होता हम 180 liter मूतर थोड़ा निकलते है अगर ऐसा होता है यह जितना आपका filter किया है this सारा का सारा मूतर से बहार नहीं निकल जाता, सारा का सारा अपन बहार नहीं निकलते, इसमें से इतना सारा निकल लेंगे तो पानी आएगा कहा से, पूरा पानी निकल देगा, थोड़ा थोड़ी होता है, हो जादा होता है, तो क्या करेंगे इसको, वापस अपन री एब्ज फिल्ट्र होके, यहां से फिल्ट्र होके, यहां से फिल्ट्र होके, यहां से फिल्ट्र होके कहां पहुचेगा, किस इस के अंदर, समीपस, वालिद, नलिगा के अंदर, PCT के अंदर पहुच गया, PCT के अंदर क्या होगा, वो देखो, PCT के अंदर क्या होगा, अधिकतम पुन किदने absorption होता है? शक्रिय और प्रसिव या आपको धाने में रखना है. शक्रिय और निशक्रिय रूप से आपके Na-Plus, Glucose और Amino Acid, इनका absorption जो है, वो शक्रिय रूप से होता है, और प्रसिव आपका Urea, जो है, इसका passively होता है. फिर बात करें पर Henle Loop की, फिर PCT के बाद में क्याएगा, वो आपका filterator वो कहाँ जाएगा, Henle Loop के अदर जाएगा, तो Henle Loop के अदर भी absorption करवाना है, तो पानी और जो electrolyte है, उनका absorption होता है, पानी कुछ सोल्स का क्या absorption होता है, हब आपने कुछ चीजें absorption करवाली तो यहां से कहें कुछ सिक्रीट भी करने पड़ेंगी, तो कुछ चीजें सिक्रीट भी हो दें, PCT अब्सुषित करता है कुछ चीजें, तो कुछ चीजें वह है, रिलीज भी करता है, PCT जो है, वो फिल्ट्रेट के अंदर क्या है, रिलीज कर देता, जैसे आपको दिखाऊंगे, यहां से इस लुप की बारे में कुछ आपको धाल में रिलीज करता है, और संग्रे नली का जो है, अब बात करेंगे पर काउंटर करंट मेकेनिजम की, हिंदी में कहते है, इसको पर्तिधार कीर्याविती, जहां से देखना, वही आपका क्या है, नेफ्रोन है, ठीक है, और वही नीचे वासा रेक्टा है, ठीक है, बस थोड़ी से गणीत लिखी हुई है, अंदर नमबर्स लिखे हुए है, जहां से देखना, बस टेंशन वाली बात है ने, इसमें बसे, ठीक है, इजी है, बिल्कुल, इजी है, क्या है, यह यह तीन सो दोस्तों, क्या है, देखो यहां से, मैं क पानी की मातरा जादा है, क्या है, जब बढ़ जाएंगे, तो इसमें बढ़ जाती है, आपको एक्जामपल देता हूं, मैं कह रहा हूं, कि मेरे पास में एक लिटर पानी ले लिया, और थोड़ी सी मैंने उसमें चीनी डाली, खुड़ी सी डाली है, चीनी यहां पर क्या है चीनी डाली मैंने थोड़ी सी, अब यहां पर सुल्यूट कम है उसके अंदर, सुल्यूट क्या है उसके अंदर, कम है, तो मेरा जो पानी है यहां पर, मिठा कर रहा हूं, पानी मिठा कम होगा ना, कम concentration उसकी कम रहेगी ना, मैं चीनी ओर डाल दूँगा, तो उसकी concentration और इसमेरा यहां पर 300, ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, हमने यहां से हमने क्या किया, पानी को अफ्शूशित करवाया, H2O को मनें क्या करवाया? पानी हमने अंदर ले लिया ठीक? अफसोषित करवाया पानी को तो यहां पर क्या होगी 400 बट गई इसकी पानी को अंदर ले जाएंगे Plus वड़ाएंगी हमने और पानी को अंदर ले लिया H2O को और ले लिया Concentration 600 हो गई वही हमने और ले ले लिया पानी को अंदर आज रहा है। कहले किुछा है पर अपान पानी को अवे भी हुकत ईया को पानी हो लिए। एक सोफसी लिटर पानी बन रहा था ना पूरी दिन के अंदर, उसमें पानी को अफसूशित करवा लेते हैं वापस, इस परिकार से अफसूशित करवाते हैं, तो बहुत सारी काम की चीज़े भी है, जैसे एने प्लस है, ठीक है, सारा एने प्लस खराब नहीं होता, अपने ल इस ने चीनिये डाले थी, मैं उसमें से चीनिये मान लो, एक वार कि लिए मान बहुता निकालता जाराओं तो वापस वो क्या है, यहां से मैं एने प्लस और निकाल लूँगा, देगो वापस 6S बिखाए, और निकाल लूँगा बहुता है, तो जो बचा है आपका concentrated urine बचा है, मुत्र बचा है, वो यहां से कहाँ आएगा, आपका अब देखो है आपका? यह यह है आपका? वासा रहरेक्टर देखो आपको यहां पता था पत्युअए वासा रहे worry आप जहां जा देखना है? मांचा यार sorry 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 धान से देख , मैं कहह 안ए कि इसानाम पहले तो चाउंट करेंट क्यों है इसलिए है कि आपका जो फिल्ट्रेट वो उससाइड में बैता हुआ जाए और आपका जो blood है वो आपका इस साइड में आता दाएगा, ठीक है, filtrate आपका इस साइड में ठीक है, और आपका जो blood है वो आपका इस साइड में, दोनों आपस में दूसरी के उल्टे हैं, इसलिए counter current mechanism कहते हैं, हम किसी के आपके सामने कोई बोल रहा है और आप उसका counter कर रह रख क्टरिशा आपका नूश्य है क्या है, क्या है concentration है, क्याकम है, जैसे यह से यह से नपर तो राता आपका गया नहींल करने निंदर निमा निकालता गया तब ब्लस में इस से नखे साइड लगी ब्ल्ड के अंदर जा रहा था ठीक है जो इनदर 300 था गया इसके अंदर ma Plus है तो इसकी चार सो हो गया ठीक है जैसे के अंदर और ma Plus गया तो 600 हो गया तो फिल्टर वर गया थीक है सेटिटरं बटतर रही है उसमाल को अब्जोब कराके वहाँ का ब्लेट केंदर ही भेजना अपने को, तो यह जो S2 है, यह कहाँ जाएगा, यहाँ देखो, 1000 अपनी कंस्टेशन बारास होती, 1000 प्या गई, ठीक है, कम होती जाएगी अब, पानी यह कहाँ जा रहा है, 1000 से 800, ठीक है, और अब पानी जाए आर्फिक जो Kidney है, उनके functions का Regulation किस प्रकार से होता है, उसके बारे में बात करते हैं, तो अगर किसλι के सरीर से, जल, जो है, उसकी अधिक हानी हो रही है, तो अगर किसल के अधिक हानी हो रही है, तो होगा क्या, सरीर से, जल की अधिक हानी होगी, तो आपके जो Grahi है, वह activate ह हो जाएंगे जो सबक्रस हैं जो ग्राही है वो क्या हो जाएंगे अक्टिवेट हो जाएंगे और वो एक्टिवेट होके सिगनल किसको बेजेंगे हाइपोथेलेमस को स्टुम्लेट करेंगे जैसे पानी का लोस जो है सरीर से पानी का जो हानी है वो जादा होने लगेगी तो बाई जो हम अक्टिवेट हो जाएंगे वो सिगनल भाईजेंगे, हाईपोथेलेमस को इस्टुम्रेट करेंगे, उसको हाईपोथेलेमस को उत्यजित करेंगे, और हाईपोथेलेमस को कहेंगे, भया क्या निकालो आप एंटि-डायोरिटिक होर्मोन निकलवाओ, ठीक है, आप एंटि-डायोरिटिक होर्मोन जो एटी-अचो क्या कराएगा, जल का पुन्हा अफ्सूशन करवाएगा, पानी ज्यादा निकर रहा था रा सरीव से, अब ये क्या करेगा, जल को पुन्हा अफसूशित करवा लेगा, ठीक है, कि वहा तुरों को ज्यादा मन निकल नह तो जल का पुना फूर्शन हो जाएगा और क्या जल की आनी तुक जाती है ठीक है चलो इस परकार से होता है ठीक है अब आतके नहीं के आता रास मेकेनिजम रेनी एंजू टेंसे ठीक है अगर GFR में कमी आ गई ठीक है GFR में कमी आने का मतलब क्या है कि किड्नी के पास में ब्लड कम पहुंच रहा है किड्नी के पास में ब्लड जो है वो कम पहुंच रहा है तब तो GFR में कमी आई है ठीक है किड्नी के पास में अगर 1112 ml आएगा तो वो 125 ml निकाल देगा लेकिन निकालेंगी, क्या निकालेंगी, रेनिन निकालेंगी, अब इस रेनिन काम क्या है, एक एंग्यो टेंसिनोजन जो है, वो लीवर बनाता है, लीवर क्या बनाता है, और यह एंग्यो टेंसिनोजन जो वो क्या है, इनक्टिव स्टेज के अंदर है, यहां पर रेनिन बना है, य की अंतर बदल गा, पिर ये angino-tensionogen जो वो किसमें बदल जाएगा, angiotensionogen second पो है और ये angiotensionogen second तरियो निकालता है। वो वेo-constriction का काम करता है। वेo construction है। चिक्शन के थिक है तो परे पानी का प्रेशर बढ़ जाता है, वैसा ही काम यहां पर होगा, कि GFR की कम ही, किद्नी के पास में रक्त कम पहुंच रहा है, तो क्या करेगा यह, वेजो कॉंस्ट्रिक्शन क्या करेगा, वाही का है, उनको पिछकाएगा, जैसे पिछकाएगा, ब्लड का प्रेशर बढ़ जा तो काम करता है, ऑफ यह, और वापस रिपीट कर दूब, वाराज मेकनिजम क्या है, GFR में जब कमी आती है, GG cells अक्टिवेट होती है, रैनिन निकालती है, रैनिन क्या करता है, एंचिआ टैंशनोजन को अक्टिवेट करता है, और एंचिआ अथा पिछकाएड़ प्रेशर बढ़़ जाता है, और आई निकलता है, आइनेफली और जिलका अफृफ्स नरवाता है. Maath करिंगू अगली process मूत्रना. ठीक है, इस मूत्रन द laptop देखना है? मूत्र को बहार निकालने की क्रिया है, मुत्र को बहार निकालते हैं, उसी किरिया हो गता है, मिक्चूरेशन in English में कहते हैं, देखो जांसे, यह क्या है जी? यह क्या बना हुए है? यह आपका मूत्राश्य है, यह नीचे क्या है? यह मूत्रमार्ग है, और इस मूत्रमार्ग के अंदर दो गेट लगे हुए हैं, जो यह वाला Gator क्या है? इंटर्न स्फिंंटर है और जो भार वाला Gator क्या करेंगा सुधिया महित बिद आपस सपरोगाय। इंटर्न स्फिंटर होता है दुनों गोच मिला के क्या करड़ेंगे इसको युड॥र्फिंटर्स पर कह contradiction क्या.. तरह स्टाटिंग में पने देख लिया था कि यहाँ यहाँ पर आपके जो हैं मुत्र लेकर आती है गले पनाओ कि prendion जाति है। ओ एस टंकी के अंडर मुत्रहिची के झार करती है। अब इस टंकी की यहònडर कोई लिमिट है। यह दॉट काहरा है। जैसे यह टंकी पूरी भर जाएगी, मुत्रा से पूरा भर जाएगा, तो उसकी दिवारों पर क्या लगे होए होते हैं? रिसेप्टर लगे होए हैं, और यह रिसेप्टर क्या करेंगे? सिगनल बेजेंगे. यह रिसेप्टर क्या करेंगे? सिगनल बेजेंगे. किसको सिगनल क्या करो तुम संकूचन करो जैसे तुम संकूचन करो इसको भागना पड़ेगा इसको भागना पड़ेगा यह खाली करेगा तो यह सिगनल देता है और इसकी दीवारों में क्या होता संकूचन स्टार्ट हो जाता है जैसे संकूचन स्टार्ट होने लग जाता है जैसे काम होता ना जैसे ही यहां पर जो मुत्राशे इसकी दिवारों के अंदर संकूचन होगा तो यह जो यूरिथ्रल स्फिंक्टर यह क्या जाएंगे रिलैक्स हो जाएंगे वापस उने जांसे जैसे ही मुत्राशे की जो दिवारे हैं उनमें संकूचन होने लगेगा वैसे ही य आईसे ही, यहाँ पर संकुच न्हीं स्टार्ट भा बाहरवाल प्रवाले को सकते हुं, चबनेeriesट को इस को इसको बाहरवाल ग conscientious areaoch बाहरवाले को आप चैक होड़ा नहीं सकते हैं तो बाहरवाले को ऑप झ्यादा देर थक यूरीन का रंग कैसा होता है? हलका पीला, pH कैसी होती है? 6.0, ठीक है मैंदब क्या है? फोड़ा सा अपका अमल यह होता है, एक दिन में कितना आपन यूरीन बहार निकालते हैं? एक से डेट लिटर पर डे निकालते हैं, ठीक है? और उस यूरीन के अंदर कितनी यूरिया, य पची से 30 ग्राम यूरीय आपन बहार निकालते हैं एक दिन के अंदर एक्जाम में आया वा क्योशन है, याद रखना है आपस बोल रहा हूँ, यूरीन का रंग कैसा है? हलका पीला, pH 6.0, उसके लावा आपकी, आपन एक दिन में कितना यूरीन बहार निकालते हैं तो एक स मुत्र में अगर ग्लुकोज आने लग जाए, मला कौन से कंडिशन है? गलाइकोसूरिया हो चुका है, मुत्र के अंदर अगर किटोन काया, फिर किटोन बोडी आने लगे, तो नो क्या कहेंगे, पन किटोन यूरीया हो चुका है, चलो जी, अब उससर्जन में अन्य अंगो CO2 भी क्या है, उससर्जी पिदारत है, वह भाहर निकाल दें, मतलब क्या है, वह भी उससर्जन ही है, तो CO2 200 ml पर मिनिट, एक मिनिट के अंदर 200 ml CO2 भाहर निकालते है, ठीक है, और जब अपन सांस लेते हैं, बाहर CO2 छोड़ दें, तो उसमें कुछ जल की, जो उसमें नमी होती है, किसका जल का पसेनाता जल तो होता है, ठीक है, NACL, थोड़ा नमक भी होता है, उसके अंदर, यूरिया भी होता है, और लैक्तिक ऐसेड़ भी, ठीक है, सिबेसिस ग्लेंड जो है, ये भी क्या है, आपका, उससर्जन करती है, सिबेसिस ग्लेंड कौन सा है, जो ओई सबसे बड़ा confusion यही करते हैं सारे, uremia, जैसे uremia सुनते हैं, तो बने में आता है कि भया, urine के अंदर के किसी के अंदर urea बढ़ गया, तो वो uremia होता है, नहीं ऐसा नहीं आधा रखना आपको, urine के अंदर, urea बढ़ने को uremia नहीं कहते, बलड के अंदर ऐग्र यूरे या बढद जाए जो उसको किते है यूरेमिया केते है Imp yel जाता है तो इसको उरेमिया केते है फिर रोड़ फेलियर्र मतलब क्या क्या है किडिनी फेल उचुकिया जी किड़नी का पास करौने के लिए एक तरीका है कोई सिर्फ transplantation तरीका है kidney fell होगी तो हो गई फिर ट्राश्प्लांट दिक है तो kidney fell होगी तो transplant ठीक है फिर Renal Calculi, Renal Calculi क्या है समय सुना होगा पत्री हो गई ठीक है पत्री पड़ती है यही है यही है आपकी Renal Calculi होती है इसमें पत्री यही है फिर डवन के ही एगुलंशिल क्रश्टल होते हैं जो की पत्धर का रूप ले लेते हैं ऐसे अपने इसको अपने कहा है और नॉरुन वलास में पत्धर ये पन कहीते हैं फिर गलॉम्यौमिरोलो 네फ्राइटीस क्या है? गलो-मुरीयोलिस देखा था आपने और आप आटिस वर जाहा आ नहीं देता है मतलब क्या है सोथ अंदर,संद हम उस्तर मेंद को अब कि अधनी के अधनी की इकषिक सब्दके जाता है लॉकुरिणी आपको इस आतर नहीं ऑसे सब्दकि मैं भूचा मैं सबुगाए थे जाता इस वज़े से बढ़ता है कि kidney डंग से काम नहीं कर रही, तो इसका इलाज क्या है, इसका इलाज है जी, इसका इलाज है Hemodialysis, क्या होता है Hemodialysis के अंदर, किड़नी डंग से काम नहीं कर रही, तो हम क्या करेंगे, हमने बाहर एक external kidney बना रखी है, करत्रीम kidney बना रखी है, उस क प्रिम चिट्नि से क्या कर देंगी हB अपने को हिपरेण डालना पडेका जी एगर अपने निकाल लिया तो बड़ थोड़ देर में तो वो जम जाता है घम जाता है या नि- प्लड को बह靠 निकालेंगे, ये अपने पास में एक unit होती है , एक machine type होता है, यह बलड को निकालेंगे इसFO solophen tube तो चाहिए देंगे, cellophane tube, और इस blood को अपने निकाल देंगे, किसमें डाल देंगे, cellophane tube के अंदर डाल देंगे, ठीक है, patient से blood निकाला, hypirin डाला, और किसमें डाल दिया, अपने cellophane tube के अंदर डाल दिया, ठीक है, और यहाँ पर इसके बार आपको दिख रहा है, यह इस dializing fluid के अंदर, यूरिया को छोड़िये, बाकि सारी चीजे same to same है, यूरिया नहीं है, बाकि सारी चीजे same to same है, अब आपको समझ में आ गया और खैला क्या चल रहा है, चीजें इतने पता हैं आपको, कि high concentration से low concentration जाती है, उच्छी सांदरता से निमन सांदरता की तरफ च इस blood के अंदर, यूरिया जादा, इधर यूरिया है नहीं, जादा से कम की तरफ यूरिया बहार निकल जाएगा, यूरिया सारा बहार निकलेगा, और यूरिया अपन को बहार निकालना था, blood अपना normal हो गया, इस blood को वापस अपन का है, patient के दर चेठा देंगे, इस प्रका में कमेंट की दिरूब बताना, वीडियो अगर पसंद आया, लाइक कर देना, अपने दुस्तों के साथ में शेयर कर देना, यह नोट्स मिलेंगे आपको एप पे, तो description में link है, उसको download कर लेना, टेलेग्राम चैनल को join कर लेना, बागे मिलते हैं, अगली lecture scanner, तब तक के लि कर देना, बागे मिलते हैं, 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 बा